हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। यहाँ मैंने लिए हैं ढाई सौ ग्राम rajma और इन्हें भिगो के रख दिया था सात आठ घंटे के लिए और उसके बाद मैंने इन्हें ले ले लिया है कुकर में। इस कुकर में इन भीगे हुए rajma को डाल देंगे और उसके बाद इसमें मैंने दो चम्मच नमक डाला ना, नमक डाल के एक सीटी लगाकर इसको आधे घंटे के लिए धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये rajma जो है वो अच्छे से गल के रेडी हो जाएंगे। आप इसे रात भर भी भिगो सकते हैं या दिन में सात आठ घंटे या पाँच छः घंटे के लिए भिगो दें तो ज़्यादा टेस्टी लगते हैं भीगे हुए rajma. अब यहाँ इसके तड़के की तैयारी कर ली है मैंने। यहाँ मैंने ले लिया है कढ़ाई में ऑयल। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ज़ीरा, एक चुटकी हींग डाल देंगे इसमें। क्रैकल हो जाए जब ज़ीरा तो इसमें हम चॉप किया हुआ एक प्याज और छः सात कलियाँ लहसुन की डाली हैं मैंने इसमें। अब इसको हल्का सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे, ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है प्याज को। अब इसमें मैंने डाल दिया है लाल मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्च डाला है, आधे चम्मच से थोड़ा कम कश्मीरी रेड चिली डाला है और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर। इन सबको ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ मैंने लिया था आठ छोटे टमाटर थे, आठ टमाटर लिए हैं मैंने, इनको कद्दूकस कर लिया है। और इसमें एक इंच एक इंच अदरक का टुकड़ा भी कर, कद्दूकस करके डाल लेंगे। ऑयल रिलीज़ होने तक हमें इसे भूनना है अच्छे से। मसाले को हम जितना अच्छे से भूनेंगे उतना ही सब्ज़ी का स्वाद जो है बहुत अच्छा आएगा। बस ये होता है कि ज़्यादा भी नहीं भूनना, जब ऑयल रिलीज़ हो जाए तब तक हमें इसे भूनना होता है, ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से इसमें अपना फ्लेवर छोड़ दें। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें हम बॉईल किए हुए हमारे rajma डाल देंगे। देखिए ये मैंने इसमें कर दिए हैं ऐड। इस rajma को आप रोटी पराठे चावल के साथ खा सकते हैं। आज मैंने मक्की की रोटी के साथ बनाए थे। हमारे घर में rajma के साथ ना मक्की की रोटी बहुत पसंद करते हैं, तो मैंने इसके साथ आज मक्की की रोटी बनाई थी। आप भी कभी ट्राई करके देखिएगा, सर्दियों में अच्छी लगती है, मक्की का आटा आता है तो मैंने उसके साथ बनाया था। ये मेरा हो गया rajma रेडी, बॉईल आ गया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला, बिल्कुल दो चुटकी गरम मसाला लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से गार्निश कर देंगे। मेरा डिनर जो है दोस्तों बनकर तैयार हो गया है। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में बताइएगा वीडियो कैसी लगी।